बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी। आप सभी दर्शकों का astro tak में स्वागत है। आज इस वीडियो के माध्यम से बता रहे हैं कि कब से शुरू होगा छठ का महापर्व। यहां जानिए, इस वीडियो के माध्यम से जानिए नहाय खाय से लेकर निर्जला उपवास डेट और पूजा विधि। भारत के कई हिस्सों में छठ पर्व का बहुत अधिक महत्व है। छठ पूजा की शुरुआत कार्तिक महीने में शुक्ल पक्ष की षष्ठी यानी छठी तिथि से हो जाती है। यह पर्व चार दिनों तक मनाया जाता है। महिलाएं छठ के दौरान लगभग 36 घंटे का व्रत रखती हैं। छठ के दौरान छठी मैया और सूर्यदेव की पूजा की जाती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार छठी मैया एवं सूर्यदेव की मानस बहन है। 8 नवंबर से शुरू होगा छठ का महापर्व। छठ पूजा का पावन पर्व दीपावली के 6 दिन बाद मनाया जाता है। इस साल 8 नवंबर से छठ पूजा की शुरुआत होगी। नहाय खाय से इसकी शुरुआत होती है। 8 नवंबर 2021 को नहाय खाय किया जाएगा। नहाय खाय के दिन पूरे घर की साफ सफाई की जाती है और स्नान करने के बाद व्रत का संकल्प लिया जाता है। इस दिन चना दाल, कद्दू की सब्जी और चावल का प्रसाद ग्रहण किया जाता है, जो जिसे अरवा चावल कहते हैं। अगले दिन खरना से व्रत की शुरुआत होती है। खरना 9 नवंबर 2021 से किया जाएगा। इस दिन महिलाएं पूरे दिन व्रत रखती हैं और शाम को मिट्टी के चूल्हे पर गुड़ वाली खीर का महाप्रसाद बनाती हैं और फिर सूर्यदेव की पूजा करने के बाद यह प्रसाद ग्रहण किया जाता है। इसके बाद व्रत का पारण छठ के समापन के बाद ही किया जाता है। खरना के अगले दिन सूर्य को अर्घ्य दिया जाता है। सूर्य को इस दिन सायंकालीन अर्घ्य दिया जाता है। खरना के अगले दिन शाम के समय महिलाएं नदी या तालाब में खड़ी होकर सूर्यदेव को अर्घ्य देती हैं। इस साल 10 नवंबर 2021 को शाम को सूर्य को अर्घ्य दिया जाएगा। छठ पर्व का समापन खरना के अगले दिन छठ का समापन किया जाता है। इस साल 11 नवंबर को इस महापर्व का समापन किया जाएगा। इस दिन महिलाएं सूर्योदय से पहले ही नदी या तालाब के पानी में उतर जाती हैं और सूर्यदेव से प्रार्थना करती हैं। इसके बाद उगते सूर्य को अर्घ देने के बाद पूजा का समापन कर व्रत का पारण किया जाता है। गीता प्रेस गोरखपुर द्वारा प्रकाशित संक्षिप्त भविष्य पुराण के ब्रह्म पर्व के अनुसार श्री कृष्ण ने अपने पुत्र शाम्ब को सूर्य पूजा का महत्व बताया है। ब्रह्म पर्व के सौर धर्म में सदाचरण अध्याय में बताया गया है कि जो लोग सूर्यदेव को जल चढ़ाते हैं, जो लोग इनका पूजन करते हैं, उन्हें सूर्योदय से पहले बिस्तर छोड़ देना चाहिए। रोज सुबह प्रतिदिन सूर्य को पहली बार देखते समय सूर्य के मंत्रों का जाप करना चाहिए। अर्घ देते हुए आप इस मंत्र को पढ़ सकते हैं। ओम सूर्याय नमः, ओम घृणि सूर्याय नमः, ओम आदित्याय नमः, ओम डेखख्याम सूर्याय संग्राम विजयाय नमः, ओम भास्कराय नमः। या आपको जो मंत्र याद है। घर से बाहर कहीं भी जाते समय जब भी सूर्य मंदिर दिखाई दे तो सूर्यदेव को प्रणाम जरूर करना चाहिए और हृदय से प्रणाम करना चाहिए, रुक कर प्रणाम करना चाहिए। सूर्य को जल चढ़ाने के लिए तांबे के लोटे का उपयोग करना चाहिए। सूर्य के लिए रविवार को गुड़ का दान करना चाहिए। जल चढ़ाते समय सूर्य को सीधे नहीं देखना चाहिए, गिरते जल की धारा में सूर्यदेव के दर्शन करना चाहिए, जिससे शुभ ही शुभ होता है। जिन लोगों की कुंडली में सूर्य शुभ स्थिति में नहीं है, उन्हें सूर्य को रोज अर्घ देना चाहिए, जल चढ़ाना चाहिए। इससे सूर्य के दोष दूर हो सकते हैं। सूर्यदेव की कृपा से घर परिवार और समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होती है। अर्घ देते समय सूर्य के इन मंत्र से सूर्य को अर्घ दें तो निश्चित रूप से लाभ होगा। ओम एहि सूर्य सहस्रांशो तेजो राशि जगतपते अनुकंपय माम भक्त्या गृहाणार्घ्यम दिवाकरः। ओम सूर्याय नमः, ओम आदित्याय नमः, ओम नमो भास्कराय नमः। इस मंत्र से निश्चित रूप से सूर्य को अर्घ देना चाहिए। अर्घ और यह कहते हुए अर्घ्यम समर्पयामि, यह करते हुए सूर्य को प्रणाम करना चाहिए। तब तक के लिए दीजिए इजाजत, मिलते हैं और भी वीडियोस के साथ। नमस्कार।